Good evening students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से हम आपके सामने हाजिर हैं एक नए वीडियो के साथ, जिसका नाम है प्राचीन काल में भारत एवं चीन के संबंध। ठीक है, तो देखिएगा, इस वीडियो को देखने से पहले मैं बता देना चाहती हूँ कि इससे पहले वाले वीडियोज़ में हमने जैसे कि प्राचीन काल में भारत और रोम के साथ कैसे संबंध थे और भारत का विदेशों के साथ व्यापार कैसा था, वृहत्तर भारत किसे कहा गया है, इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ चुके हैं। तो आप प्लेलिस्ट में जाके और ये वीडियो देख सकते हैं। और जो भी हम लोग वीडियो बना रहे हैं वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही हेल्पफुल हैं, इसलिए आप लोगों को हमारे YouTube channel India old days पे बने वीडियोस को सीरियसली देखना चाहिए, आपकी एग्जाम में बहुत हेल्प होगी। ठीक है, और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें तथा वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें और बेल आइकन दबाएं ताकि नए नोटिफिकेशन आपको मिले और आप एग्ज़ाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। तो चलिए पढ़ते हैं प्राचीन काल में भारत एवं चीन के संबंध। अत्यंत प्राचीन काल से ही भारतीयों को चीन के विषय में ज्ञान था। महाभारत तथा मनुस्मृति में चीनी का उल्लेख मिलता है। कौटिल्य अर्थशास्त्र में चीनी सिल्क का विवरण प्राप्त होता है। सामान्यतः ऐसा माना जाता है कि चीन देश का नामकरण वहाँ चिन वंश, जो एक सौ इक्कीस ईसा पूर्व से दो सौ बीस ईस्वी तक था, की स्थापना के बाद हुआ। अतः भारत-चीन संपर्क तृतीय शताब्दी के लगभग प्रारंभ हुआ। ईसा के बहुत पहले से ही भारत तथा चीन के बीच जल एवं थल दोनों ही मार्गों से व्यापारिक संबंध थे। प्रथम शताब्दी ईस्वी के एक चीनी ग्रंथ से पता चलता है कि चीन का हुआंग चे अर्थात कांची के साथ समुद्री व्यापार मार्ग से व्यापार दूत मंडल चीन भेजने को कहा। इस विवरण से स्पष्ट होता है कि ईसा पूर्व की द्वितीय अथवा प्रथम शताब्दियों में भारत तथा चीन के बीच समुद्री मार्ग द्वारा विधिवत संपर्क स्थापित हो चुका था। मैसूर से दूसरी शताब्दी ईस्वी पूर्व का चीनी सिक्का मिलता है। इस प्रकार भारत और चीन के प्रारंभिक संबंध पूर्णतया व्यापार परक थे। चीनी सिल्क भी भारत में बड़ी मांग चीनी सिल्क की भारत में बड़ी मांग थी। कालिदास ने भी चीनी रेशमी वस्त्र, जिसे चीनांशुक कहा गया है, का उल्लेख किया है। परंतु शीघ्र ही व्यापार का स्थान धर्म प्रचार ने ग्रहण कर लिया तथा बौद्ध प्रचारकों के प्रयत्नों के फलस्वरूप भारतीय सभ्यता चीन में व्यापक रूप से फैल गई थी।
चीनी परंपराओं के अनुसार भारत के बौद्ध प्रचारक चीन में दो सौ सत्रह ईसा पूर्व में ही पहुंच गए थे। एक अन्य विवरण से पता चलता है कि एक सौ इक्कीस ईस्वी पूर्व में एक चीनी सेनानायक ने मध्य एशिया में सैनिक अभियान किया। वहां से वह भगवान बुद्ध की एक स्वर्ण प्रतिमा चीन लाया तथा इस प्रकार चीनियों को बौद्ध धर्म के विषय में ज्ञात हुआ। यद्यपि इन विवरणों की ऐतिहासिकता संदेहास्पद है, तथापि इतना स्पष्टतः ज्ञात है कि दो ईसा पूर्व में ओक्सस घाटी के यूची अर्थात कुषाण शासकों ने चीनी दरबार में कुछ बौद्ध ग्रंथ भेंट किए थे। चीन के राजकीय स्रोतों से पता चलता है कि पैंसठ ईस्वी में हनवंश के शासक मिंगती ने स्वप्न में एक स्वर्णिम पुरुष के दर्शन किए। उसके दरबारियों ने इस पुरुष की पहचान बुद्ध से की। फलस्वरूप उसने पश्चिम में अपने राजदूत भेजे तो अपने साथ धर्मरत्न तथा काश्यप मातंग नामक दो बौद्ध भिक्षु ले गए। ये भिक्षु अपने साथ बहुसंख्यक पवित्र ग्रंथ तथा अवशेष एक श्वेत अश्व पर लाद कर ले गए। चीनी सम्राट ने उनके रहने के लिए राजधानी में एक विहार का निर्माण करवाया जिसे श्वेताश्व विहार कहा गया। यह चीन का प्राचीनतम बौद्ध विहार था। इस प्रकार ईसा की प्रथम शताब्दी तक बौद्ध धर्म चीन में निश्चित आधार प्राप्त कर चुका था। चीनी शासकों तथा कुलीन वर्ग ने बौद्ध धर्म को अपनाया और उसके प्रचार प्रसार में अभिरुचि दिलाई। प्रारंभ में बौद्ध धर्म को कनफ्यूसियस मतानुयायियों के विरोध का सामना करना पड़ा, किंतु शीघ्र ही उसने उनको अपनी ओर आकृष्ट कर लिया। अनेक चीनी विद्वानों ने भी बौद्ध धर्म का समर्थन किया। प्रसिद्ध दार्शनिक मोत्सु, जो द्वितीय शताब्दी ईस्वी में था, ने तो इसे कनफ्यूसियस के धर्म से श्रेष्ठतर घोषित किया। पश्चिमी सिनवंश के शासक बौद्ध धर्म के संरक्षक थे। सम्राट वू तथा मिन के कालों में अनेक मठों तथा विहारों का निर्माण हुआ तथा चीन में इस समय लगभग सैंतीस हजार भिक्षु हो गए थे। इस समय नानकिन तथा चंगन बौद्ध धर्म के प्रमुख केंद्र थे। लगभग सौ वर्षों बाद दक्षिणी चीन के राजा लियांग वुती ने इसे राजधर्म बनाया तथा उसका प्रचार प्रारंभ किया। वेईवंश के साथ समय में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार बढ़ा तथा चीन में बौद्ध भिक्षुओं और विहारों की संख्या अधिक हो गई। उसके बाद सुई एवं तांग राजवंश का काल आया। इस समय तक बौद्ध धर्म चीनियों के जीवन का अभिन्न अंग बन गया था।
तांग काल को चीन का बौद्ध काल भी कहा गया है। चीन में बौद्ध धर्म की लोकप्रियता का प्रधान कारण धर्म प्रचारकों का उत्साह था। ये प्रचारक भिन्न भिन्न स्थानों से वहां गए थे। मध्य एशिया के बौद्ध प्रचारकों में धर्मरक्ष और कुमार जीव के नाम प्रमुख हैं। भारत के प्रारंभिक प्रचारकों में धर्म धर्मक्षोम, गुणभद्र, धर्मगुप्त, उपशून्य, परमार्थ आदि उल्लेखनीय हैं। तांग काल में प्रभाकर मित्र, दिवाकर, बोधिरुचि, अमोघ वज्र, वज्र मित्र जैसे बौद्ध प्रचारक चीन पहुंचे। कश्मीर में बौद्धों का प्रसिद्ध मठ था, जहां से संघभूति, धर्मयश, बुद्धस बुद्धेयस, विमलाक्ष, बुद्धजीव, धर्ममित्र आदि बौद्ध विद्वान चीन गए। इन सभी के प्रयासों के परिणाम स्वरूप बौद्ध धर्म चीन का अत्यंत लोकप्रिय धर्म बन गया था। बौद्ध धर्म की सरलता एवं व्यावहारिकता से प्रभावित होकर अनेक चीनी यात्रियों ने बौद्ध ग्रंथों की प्रतियां लेने तथा पवित्र बौद्ध स्थानों के दर्शनार्थ भारत की यात्रा की। इनमें फाहियान, ह्वेनसांग तथा इत्सिंग के नाम सर्वाधिक प्रसिद्ध हैं। फाहियान चतुर्थ शताब्दी में यहाँ आया तथा विभिन्न स्थानों की यात्रा की। इस समय चंद्रगुप्त द्वितीय का शासन था। अपने यात्रा विवरण में उसने गुप्तकालीन समाज एवं संस्कृति का सुंदर चित्र खींचा है। ह्वेनसांग हर्षवर्धन के समय में भारत आया तथा उसने हर्षकालीन भारत की राजनीतिक एवं सांस्कृतिक दशा का वर्णन किया। इत्सिंग सातवीं शताब्दी में भारत आया। अपने यात्रा विवरण में उसने नालंदा विश्वविद्यालय का वर्णन किया है। भारत चीन संबंधों के फलस्वरूप चीनवासियों के जीवन पर भारतीय संस्कृति का प्रभाव पड़ता पड़ता पड़ना स्वाभाविक ही था। बौद्ध धर्म की अहिंसा, दया, करुणा, विनय आदि ने चीनवासियों के जीवन में विलक्षण परिवर्तन उत्पन्न कर दिया। बौद्ध संपर्क से चीन में मूर्ति पूजा, मंदिर निर्माण, भिक्षु जीवन, पुरोहितवाद आदि का प्रारंभ हुआ। अनेक विद्वानों ने बौद्ध ग्रंथों का चीनी भाषा में अनुवाद प्रस्तुत किया, जिसके फलस्वरूप चीनी साहित्य की वृद्धि हुई। भारतीय ज्योतिष एवं चिकित्सा से भी चीनी वासी प्रभावित हुए। तांग राजाओं के दरबार में भारतीय ज्योतिषी रहते थे। एक भारतीय विद्वान ने तांग सम्राट को एक भारतीय पंचांग समर्पित किया था। भारत के तांत्रिक योगी चीनी शासकों के दरबार में जाकर रोगों का निदान प्रस्तुत करते थे। भारतीय गंधार कला का प्रभाव चीन की कला पर पड़ा। बुद्ध तथा बोधिसत्वों की मूर्तियां बनाई गई तथा स्तूपों और मंदिरों का निर्माण हुआ। अजंता के गुहा चित्रों के समान तुल-हुआंग में गुहा चित्र प्राप्त होते होते थे।
चीन के पगोडा भारतीय स्तूपों की नकल प्रतीत होती है। तो चीन के जो पगोडा है उनमें भारतीय स्तूपों की नकल हमें प्रतीत होती है। इस प्रकार भारतीय संस्कृति के विविध तत्वों का चीनी संस्कृति पर प्रभाव स्पष्टतः परिलक्षित होता है। ठीक है, तो हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी प्रकार आपको और भी नए वीडियो मिलेंगे, इतिहास विषय से संबंधित और भी नई इन्फॉर्मेशन आपको हमारे YouTube channel India old days पे मिलेगी। तो बने रहे YouTube channel India old days पे।